हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel best notes tutorial में। और आज का जो टॉपिक है वो है उत्तराखंड राज्य भौगोलिक संरचना या भौतिक संरचना पे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, धरातलीय विन्यास, स्तर और शैलक्रम तथा उच्चावक्त स्वरूपों के आधार पर उत्तराखंड को कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो आ, आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आठ भागों में। धरातलीय विन्यास, स्तर, शैलक्रम तथा उच्चावक स्वरूपों के आधार पर उत्तराखंड को आठ भागों में बांटा जा सकता है। तो नंबर वन पे जो है वो है गंगा का मैदान यानी हरिद्वार, और तराई क्षेत्र, भावर क्षेत्र, शिवालिक क्षेत्र, दून क्षेत्र, लघु या मध्य हिमालयी क्षेत्र, वृहत या उच्च हिमालयी क्षेत्र तथा ट्रांस हिमालयी क्षेत्र। ओके, तो अग, अगले क्वेश्चन पे चलते। राज्य के किस जिले का अधिकांश भाग गंगा के मैदान के अंतर्गत आता है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, हरिद्वार। दक्षिणी हरिद्वार का अधिकांश भाग गंगा के समतल मैदानी क्षेत्र का ही एक हिस्सा है। यह क्षेत्र गंगा आदि नदियों द्वारा लाए गए महीन कणों वाले अवसादों जैसे कॉप, मिट्टी, कीचड़ तथा बालू से निर्मित है। ओके, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, किस क्षेत्र में पाताल तोड़ कुएं मिलते हैं? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तराई क्षेत्र में। तराई क्षेत्र में पाताल तोड़ कुएं मिलते हैं, जिनको इंग्लिश में आर्टिजन वेल्स के नाम से जाना जाता है, आर्टिजन वेल्स। ओके, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, नमी होने के कारण किस क्षेत्र को तर्री वाला नाम से भी जाना जाता है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, तराई क्षेत्र को। हरिद्वार में गंगा के मैदान के तुरंत उत्तर और पौड़ी गढ़वाल तथा नैनीताल जिलों के दक्षिणी क्षेत्र व उधम सिंह नगर के अधिकांश क्षेत्र को तराई क्षेत्र कहा जाता है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। और अगला क्वेश्चन है, तराई क्षेत्र में किन किन राज्यों के लोग निवास करते हैं? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उपरोक्त सभी, हरियाणा, पंजाब और बंगाल। यानी तराई क्षेत्र में कुमाऊं एवं गढ़वाल के अलावा पंजाब, हरियाणा और बंगाल के लोग भी निवास करते हैं, जो प्राय व्यावसायिक खेत एवं अन्य व्यवसाय करते हैं। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, राज्य में शिवालिक व मध्य हिमालय के बीच के चौरस घाटियों को क्या कहते हैं? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, बी और सी दोनों, दून एवं द्वार। ओके, तो शिवालिक श्रेणियों के उत्तर और मध्य हिमालय के दक्षिण अर्थात शिवालिक और मध्य हिमालय के दक्षिण के बीच पाए जाने वाले प्राय 24 से 32 किलोमीटर चौड़ी व 35 से 750 मीटर तक ऊंची चौरस व क्षैतिज घाटियों को पश्चिम व मध्य भाग में दून तथा पूर्व भाग में द्वार कहते हैं। ओके, तो अगले अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, राज्य के कुछ भागों में घाटियों के समतल भूमि को क्या कहते हैं? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, सैंड। मध्य हिमालय के पर्वत श्रेणियों के ढालों पर छोटे छोटे घास के मैदान पाए जाते हैं, जिन्हें हमारे उत्तराखंड में बुग्याल या सैंड कहते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, मसूरी यानी जिसको पहाड़ों की रानी कहते हैं, मसूरी पहाड़ी किस श्रेणी में स्थित है? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मध्य हिमालयी श्रेणी। तो इसके बारे में भी थोड़ा जानेंगे। तो लघु हिमालय क्षेत्र की ऊंचाई 1200 से 4500 यानी 4500 मीटर के बीच है। लघु हिमालय क्षेत्र की श्रेणियां राज्य में विभिन्न डांडों के रूप में विभाजित है। इनके बीच में कहीं पठार तो कहीं नदियां हैं। पहाड़ों के रानी मसूरी भी इसी श्रेणी में स्थित है। इस क्षेत्र के श्रेणियों पर आंशिक हिमाच्छादन होने के कारण इस क्षेत्र को हिमचल अर्थात हिम का आंचल भी कहा जाता है। मध्य हिमालय का निर्माण वलित एवं कायांतरित चट्टानों से हुआ है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। प्राचीन ग्रंथों में वृहत हिमालय को क्या कहा गया है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, हिमाद्री यानी बर्फ का घर। यह क्षेत्र लघु हिमालय के उत्तर और ट्रांस हिमालय क्षेत्र के दक्षिण में स्थित है। सबसे ऊंची चोटियों वाले इस पर्वत श्रेणियों को वृहत या उच्च या आंतरिक या महा या मुख्य हिमालय कहा जाता है। प्राचीन ग्रंथों में इसे हिमाद्री कहा गया है और हिमाद्री इसलिए कहा गया है क्योंकि वहाँ हिमा हिमाच्छादित होने के कारण हिमाद्री नाम पड़ा है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार प्रकार के कोणधारी वन किस श्रेणी में पाए जाते हैं? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मध्य हिमालयी श्रेणी। इस क्षेत्र में शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार प्रकार के कोणधारी सघन वर्ग मिलते हैं। संपूर्ण क्षेत्र का लगभग 45 से 60 प्रतिशत भाग वनाच्छादित है। इन वनों में बांज, खरसों, चीड़, फर, देवदार, साल व सरों का सरों आदि वृक्षों की बाहुल्य है। यानी यहाँ बहुत अधिक मात्रा में बांज, खरसों, चीड़, फर, देवदार आदि प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं। इस पर्वत श्रेणी के ढालों पर छोटे छोटे घास के मैदान पाए जाते हैं, जिन्हें कुल्लू में थच, यानी कुल्लू मनाली आपने सुना होगा, वहाँ थच नाम से पुकारते हैं। और कश्मीर में मर्ग, एग्जाम्पल के तौर पर गुलमर्ग, सोनमर्ग या टनमर्ग, और उत्तराखंड में बुग्याल एवं पयार और सैण कहा जाता है। इसे पशुचारकों का स्वर्ग भी कहा जाता है। तो अगला क्वेश्चन पे चलते अगला क्वेश्चन है, वृहत हिमालय क्षेत्र में ग्रीष्म काल में पशुचारण हेतु कौन लोग आते हैं? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, जाड़ या मार के लोग। गर्मियों में दस हज़ार फीट से ऊपर के क्षेत्रों में अल्पाइन चारगाहों में भागीरथी तथा अलकनंदा नदी घाटियों से जाड़ तथा मार के व तोलछा आदि भोटिया तथा धौली गौरी काली नदी घाटियों से सोका व जोहार आदि भोटिया अपने पशुओं को लेकर आते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, फूलों की घाटी किस क्षेत्र में स्थित है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, होगा ऑप्शन नंबर बी, ट्रांस हिमालयी क्षेत्र में। यहाँ निचले भागों में छोटे छोटे घास के मैदान पाए जाते हैं, जिन्हें बुग्याल, पयार या अल्पाइन नामों से जाना जाता है। विश्व प्रसिद्ध फूलों की घाटी भी इसी क्षेत्र में स्थित है। फूलों की घाटी इसी क्षेत्र में स्थित है। जिले की बात करें तो ये चमोली जिले में स्थित है, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया होगा। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब क्वेश्चन है, प्लाइस्टोन युग के हिमाच्छादन का किस क्षेत्र के विशाल हिमनद साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, उच्च हिमालय क्षेत्र, वृहत हिमालय। यानी इस क्षेत्र में विशाल हिमनद, यानी जिनको हिमनद बोले तो ग्लेशियर, ओके, इस क्षेत्र के विशाल हिमनद ग्लेशियर प्लाइस्टोसीन युग के हिमाच्छादन का साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं। इन हिमा हिमनदों को हिमानिया बर्फ की नदियां, क्योंकि इनमें प्रवाह होता है इसलिए उनको हिमानिया बर्फ की नदियां कहा गया है। वह बमक आदि नामों से भी जाना जाते हैं। इन्हीं से अनेक नदियों का जन्म हुआ है। तो अगला क्वेश्चन है, भागीरथी, बंदरपूंछ व गंगोत्री पर्वत चोटियां किस जिले में स्थित हैं? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उत्तरकाशी। ओके, तो भागीरथी नदी की ऊंचाई है, भागीरथी नदी की ऊंचाई है छः हज़ार आठ सौ छप्पन मीटर, छः हज़ार आठ सौ छप्पन मीटर। ओके, और इसमें जो बंदरपूंछ की ऊंचाई है वो है छः हज़ार तीन सौ बीस और गंगोत्री की छः हज़ार छः सौ बहत्तर और यह सब उत्तरकाशी जिले में स्थित हैं। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। राज्य में सर्वाधिक ऊंचाई वाले अधिकांश चोटियां किस जिले में स्थित हैं? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, चमोली जिले में। उत्तराखंड के चमोली जिले में सात हज़ार आठ सौ सोलह मीटर यानी चौबीस हज़ार चार सौ तिरसठ फीट की ऊंचाई पर स्थित नंदा देवी नंदा देवी पर्वत भारत की दूसरी व उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि चमोली जिले में स्थित है। इसकी जो ऊंचाई बताई थी वो है सात हज़ार आठ सौ सोलह। ओके, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, वृहत हिमालय क्षेत्र के मूल निवासी हैं? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भोटिया लोग। इनके बारे में थोड़ा सा सुनेंगे। भोटिया हिमालयी लोग हैं जो नौवीं शताब्दी या उसके बाद तिब्बत से दक्षिण की ओर उत्प्रवास करने वाले माने जाते हैं। इस जनजाति के लोगों को भोटिया, भोट और भूटानी भी कहा जाता है। भोटिया जनजाति के लोग ज़्यादातर लोग पहाड़ी क्षेत्रों में रहते हैं। ये उत्तराखंड के तिब्बत से लगे सीमांत इलाकों के निवासी हैं। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन है कि वह शिखर कौन सा है जो शिव धाम के रूप में प्रतिष्ठित है और भिन्न भिन्न दिशाओं से भिन्न भिन्न रूपों में दिखाई देता है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, त्रिशूल शिखर, जो कि चमोली डिस्ट्रिक्ट में स्थित है।
त्रिशूल पर्वत शिखर हिमालय की तीन चोटियों की के समूह का नाम है, यानी जो पश्चिमी कुमाऊं में स्थित है। यह उत्तराखंड राज्य के मध्य में बागेश्वर जिले के निकट है। ये नंदा देवी पर्वत से दक्षिण पश्चिम दिशा में 15 किलोमीटर यानी 9 मील दूर नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान को घेरते हुए शिखरों के समूह का दक्षिण पूर्वी भाग है। इन्हीं तीन शिखरों के कारण ही इसका नाम भगवान शिव के अस्त्र यानी त्रिशूल का नाम दिया गया है। तो इसमें जो त्रिशूल शिखर की ऊंचाई है वो है 7120 मीटर यानी चमोली डिस्ट्रिक्ट में। तो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से राज्य के प्रमुख पर्वत शिखर हैं। Option A Kamet, option B Nanda Devi, option C Badrinath या माणा। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, कामेट, नंदा देवी, बद्रीनाथ और माणा। ओके, नंदा देवी पूर्वी, चौखंबा, त्रिशूल, दूनागिरी, केदारनाथ, मलारी या नीति मारी आदि। कामेट शिखर की ऊंचाई जो है 7756 मीटर है। यह चमोली जिले का दूसरा सर्वोच्च शिखर है। नंदा देवी की ऊंचाई है 7434 मीटर, जो कि चमोली और पिथौरागढ़ का तीसरा सर्वोच्च शिखर है। अब बद्रीनाथ की बात करें तो बद्रीनाथ की ऊंचाई है 7140 मीटर और माणा की बात करें तो 7772 मीटर। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है गैरसैंण किस श्रृंखला के पास स्थित है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए दूधातोली श्रृंखला। लघु हिमालय के अंतर्गत चमोली, पौड़ी तथा अल्मोड़ा जिलों के मध्य फैले हुए दूधातोली श्रृंखला को उत्तराखंड का पामीर कहा जाता है। अब क्वेश्चन आ भी सकता है कि उत्तराखंड का पामीर किस किसे कहते हैं? तो इस श्रेणी पर बुग्याल, चारागाह तथा बांज, खरसू व कैल वृक्षों के सघन वन पाए जाते हैं। दूधातोली का पर्यावरणीय महत्व पांच नदियों के उद्गम, औषधीय वनस्पतियों, वनों तथा कई प्रकार के वन्य जीवों के कारण है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन है कि दूधातोली श्रृंखला से कौन-कौन सी नदियां निकलती हैं? Option A Atagad, option B पश्चिमी रामगंगा, ऑप्शन सी पश्चिमी व पूर्वी नयार, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। ओके, दूधातोली श्रृंखला से पश्चिमी रामगंगा, आटागाड़, पश्चिमी नयार व पूर्वी नयार तथा वूनो नदी भी निकलती है आदि पांच नदियां निकलती हैं। ब्रिटिश काल में यह क्षेत्र चांदपुर परगने में था। गैरसैंण यानी चमोली में इसी क्षेत्र में स्थित है। गैरसैंण चमोली भी इसी क्षेत्र में स्थित है।
तो दोस्तों हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। तो लाइक, शेयर एवं चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.